friends, आज का जो video है वो Samsung panel में no display का फॉल्ट आता है, उसी के ऊपर है जिसमें सी के बी लाइन में शॉर्टिंग हो जाती है। तो video लास्ट तक देखें। हेलो friends, मैं Zaheer Khan, L C D L E D T V trainer Mumbai से। यह video काफ़ी बड़ा बन गया था, जिसके वजह से इसको मैंने दो पार्ट में कर दिया था। पार्ट वन आप लोग देख चुके हैं और पार्ट टू है ये Samsung panel S M four one eight six I C जिसमें यूज हुआ है, तो उसी का ये दूसरा भाग है। तो friends, इसमें आपको जो है friends सी के बी में शॉर्टिंग अगर देखना है तो panel की सप्लाई नहीं रहनी चाहिए और मीटर जो है आपका रजिस्टर रेंज में रहना चाहिए, तभी आपको पता चलेगा कि इसमें शॉर्टिंग कितना आ रहा है। जैसे इसमें 315 ओम्स दिखाई दे रहा है, तो सी के बी लाइन में शॉर्टिंग है और ये 315 ओम्स की शॉर्टिंग है। जो हमारा सी के बी वन है उसी लाइन पे ये शॉर्टिंग दिखाई दे रहा है। तो आप इस तरीके से जब नो बूस्ट का फॉल्ट है तो आप शॉर्टिंग चेक कर सकते हैं। आप ध्यान से देखें किस तरह से जो है शॉर्टिंग चेक करना है। मैं मीटर का प्रोब जो है कहाँ कहाँ पे लगाया हूँ किस तरीके से, तो वो आप ध्यान से देख लें। ऐसे ही आपको भी चेक करना है जब आपके पास कोई सेट आता है और उसमें Samsung का panel लगा रहता है, तो आपको देखना है कि सी के बी लाइन पे कितना रेजिस्टेंस शो हो रहा है, लो हो रहा है या हाई हो रहा है। जैसे कि आप इस सेट में देख पा रहे होंगे, इसमें रेजिस्टेंस जो है वो बहुत ही कम दिखा रहा है और वो जो है आपको सिर्फ 315 ओम्स ही दिखाई दे रहा है मल्टीमीटर में, जो कि सी के बी लाइन में कभी भी इतना लो ओम्स नहीं आता है। हमेशा आपको जो है वो हाई रेजिस्टेंस ही देखने को मिलेगा। तो friends, हमने सी के बी लाइन तो चेक कर लिया है और उसके बाद उसको स्क्रैच भी कर दिया है। तो अब जो है हम इसका सी के बी लाइन जो है वो सर्जिकल ब्लेड के मदद से कट करेंगे और सी के बी लाइन को कट करने के बाद से वापस जो है एक बार शॉर्टिंग चेक करेंगे। अक्सर जो है मैंने देखा है कि सभी friends जो है सी के बी की सभी लाइनें एक साथ कट कर देते हैं, तो ऐसा करने से काम बढ़ जाता है। इसलिए मैं जो है जिस लाइन में शॉर्टिंग दिखाई देता है सिर्फ उसी लाइन को कट करता हूँ। जैसा कि आप यहाँ देख रहे होंगे कि तेरह नंबर मैंने कट किया है और चौदह पंद्रह को छोड़ दिया है, सोलह सत्रह नंबर ट्रैक को कट किया है और इन्हीं दोनों के बीच में मुझे शॉर्टिंग दिखाई दे रहा था। अब वापस सी के बी लाइन को कट करने के बाद हम चेक कर रहे हैं तो देखिए इसमें फिर से जितना ओम्स पहले दिख रहा था उतना ही ओम्स अभी भी दिखाई दे रहा है, यानी कि 315 ओम्स। तो friends आप समझ सकते हैं कि अगर सी के बी लाइन कट करने के बाद भी अगर 315 ओम्स शो हो रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो लेफ्ट साइड है शॉर्टिंग सी के बी लाइन में लेफ्ट साइड में ही था, इसीलिए जो है कट करने के बाद भी शॉर्टिंग दिखाई दे रहा है। अगर हमारा शॉर्टिंग सी के बी लाइन में लेफ्ट साइड में नहीं होता तो जैसे ही हमने ट्रैक कट किया तो शॉर्टिंग नहीं दिखाई देता, शॉर्टिंग रिमूव हो जाता, हट जाता। लेकिन अभी भी शॉर्टिंग दिख रहा है सी के बी लाइन कट करने के बाद, तो इससे ये क्लियर हो गया कि जो शॉर्टिंग था वो हमारा लेफ्ट साइड में ही था, राइट साइड ओके है। तो friends इसी तरह से आपको जो है समझना है। और आजकल जो है शॉर्ट किलर का बहुत ही मार्केट में जो है वो शोर चल रहा है। और क्या तो जो है ये जो सैमसंग का panel है अगर उसमें सी के बी लाइन में शॉर्टिंग है तो शॉर्ट किलर से ही रिमूव करें। friends रिस्क लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अगर शॉर्ट किलर से रिमूव नहीं करेंगे तो भी आपका ये panel फर्स्ट क्लास वर्क करेगा, सिर्फ सी के बी लाइन कट करने से। हम लोग पहले भी यही करते थे और अब भी यही कर रहे हैं। इन पैनलों में शॉर्ट किलर की कोई ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं सी के बी लाइन कट किया मैंने, यहाँ पे हमारा बूस्ट बन गया। वी ऑन जो है हमारा थर्टी वोल्ट प्लस सप्लाई जो है यहाँ पे आ गया है। तो इसका मतलब ये था कि हमने जो ट्रैक कट किया है वो एकदम सही ट्रैक है और इसीलिए हमारा बूस्ट बना। हम अगर ग्लास के तरफ जाने वाले ट्रैक को हम अगर चेक करेंगे तो शॉर्टिंग अभी भी हमें दिखाई देगा।
लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको शॉर्ट किलर भी यहाँ आजमाने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ सी के वी लाइन कट करने हैं और सी के वी लाइन सिर्फ कट करने से आपका काम हो जाएगा, अगर शॉर्टिंग वन साइड है तो। आप यहाँ देख सकते हैं हमारा ए वी डी डी भी बन गया है और इस सेटों में जो है आपको जो है ए वी डी डी पंद्रह सोलह वोल्ट के आसपास ही देखने को मिलता है, जो कि ये आ रहा है। तो friends, अगर आपका बूस्ट प्रॉपर बन गया तो आप यूँ समझें कि जो ट्रैक आपने जिस साइड में कट किया था वो राइट साइड है, उधर ही आपको कट करना था। तो दूसरे साइड में कट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और आपको मैं नज़दीक से दिखा देता हूँ कि मैंने दूसरे साइड में सी के वी लाइन को टच तक नहीं किया है, मतलब उधर मैंने जो है कुछ भी एक भी ट्रैक कट नहीं किया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, सिर्फ मैंने जो कट किया है वो लेफ्ट साइड में ही किया है, राइट साइड में सी के वी लाइन को मैंने कट नहीं किया है। तो आप देख सकते हैं। और याद रखें कि जिसमें आपका S M four one eight six I C लगा है उसमें ज़्यादातर ये फॉल्ट आता है। और हालांकि जो है इसको सिर्फ सी के वी लाइन कट करने से ये panel रेडी हो जाता है। आइए मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं कि हमारा सेट जो है वो रेडी हो गया है। और यहाँ पे आपको जो है फर्स्ट क्लास display देखने को मिल रहा है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके गेट लाइन में शॉर्टिंग दिखा रहा है तो आप शॉर्ट किलर यूज करो और शॉर्टिंग रिमूव करो, उसके बाद ही आपका display आएगा। अगर एक साइड भी आपका ओके है गेट लाइन तो आपको picture देखने को मिलेगा, उसमें आपको शॉर्ट किलर की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो अगर आप सब जो है ऐसा मानते हैं कि ये video यूजफुल है, आपके काम का है, तो friends लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने पहले से सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेट कर लें। मेरे video तो वैसे कम आते हैं, लेकिन जो आते हैं उसको देख के आप काफ़ी कुछ सीख सकते हैं और वो जो है आपको उसमें फेक कुछ भी नहीं मिलता है देखने को। मैं जो भी बताता हूँ वो रियल बताता हूँ।
और अगर आपका जो है कोई एक आध ट्रैक अगर आपने ज़्यादा कट किया है और जिसके वजह से अगर लिनियरिटी आपको देखने को मिल रहा है, अगर कोई पिक्चर में जो है अगर लाइन वगैरह पतली आ रही है तो आप उसको सही करने के लिए आप बाकी के जो ट्रैक अगर आपसे कट गया है तो उसको आप रिसोल्ड कर दें, रिज्वाइंट कर दें। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, जिस लाइन में शॉर्टिंग था अब सिर्फ मैंने उसी को कट किया है, एक लाइन ज़्यादा कट गया था तो उसको मैंने वापस रिज्वाइंट कर दिया है। और अब जो है मेरा panel जो है वो हंड्रेड परसेंट ओके हो गया है। और इसमें अब आपको जो है परफेक्ट पिक्चर देखने को मिलेगा, कोई शिकायत नहीं मिलेगा। मैं आपको जो है अभी इस टीवी में display करके दिखाता हूँ कि आप इसको पिक्चर के साथ देखें और इसमें अगर आपको कुछ भी कमी लगे तो आप कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। आप देखिए हंड्रेड परसेंट ये panel ओके हो गया है और इसमें कोई कमी नहीं है। तो friends, मैं बिना शॉर्ट किलर के ही इस panel को ओके कर दिया हूँ और अब इसको मैं वापस फिटिंग कर रहा हूँ, इस सेट को पैक कर रहा हूँ। पैक करने के बाद मैं आपको एक बार और video दिखाऊंगा। तब तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और आप सबके लिए friends एक खुशखबरी है, मैंने जो है पेड ग्रुप स्टार्ट कर दिया है जो मंथली पाँच सौ रुपया है। आप सब अगर मुझसे सपोर्ट लेना चाहते हैं या मेरे टीम से तो आप मुझे कॉल करके बात कर लीजिए और पेड ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। वो मंथली पाँच सौ रुपया है। अगर एक साथ छः महीने का अगर आप पेमेंट करते हैं तो आपको पच्चीस सौ रुपये ही देने पड़ेंगे। और friends, उसके अलावा जो है अगर आप L C D L E D की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं मुझसे, display का, सॉफ्टवेयर का या बेसिक नॉलेज जो भी आप सीखना चाहते हैं मुझसे एक बार संपर्क करें और मेरे Institute में आके आप उस चीज़ को सीख सकते हैं। कोर्स बहुत ही कम समय का होता है, जो आपका जो है तीन दिन, पाँच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, मैक्सिमम एक महीने का कोर्स है। जो बिगिनर है, जो अपना ELECTRONICS FIELD में नया नया आते हैं, उनके लिए एक महीने का कोर्स है। बाकी सबके लिए जो है दस से बारह या पंद्रह दिन मैक्सिमम। तो friends, आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा सेट परफेक्ट रेडी हो गया है। और आपको ये video कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस video को लाइक और शेयर करें ताकि आपको तो फ़ायदा मिल ही रहा है, साथ में आपके friends सबको भी फ़ायदा मिले। Thanks for watching friends.